नमस्ते फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I hope बहुत अच्छे होंगे। देखिए फ्रेंड्स, शाम के बजे हैं साढ़े पाँच और मैं आ गई हूँ टेरेस गार्डन में। फ्रेंड्स, आज बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। सुबह साढ़े चार बजे से दिल्ली में बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। कई जगहों पर तो इतनी बारिश हो रही है, गाड़ियाँ भी नहीं निकल पा रही हैं। और हमारे यहाँ तो कल से स्टार्ट हुई है और बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। सुबह से इतनी हो रही है कि हम गार्डन में नहीं आ पाए। तो अभी फ्रेंड्स, थोड़ी देर पहले बारिश ख़त्म हुई है और मैंने की है यहाँ पर आकर साफ़ सफाई और आकर मैंने प्लांट को भी चेक किया है। तो फ्रेंड्स, ये बारिश जो है, बारिश के आने की खुशी बहुत ज़्यादा है और प्लांट के लिए तो ये बारिश एक वरदान है। जो बारिश का पानी होता है वो नाइट्रोजन का काम करता है और एक फर्टिलाइज़र का। बारिश के आने की हम लोग फ्रेंड्स क्यों खुशी मनाते हैं? इसलिए कि बारिश का जो पानी है वो हमारे पौधों के लिए बहुत ही अच्छा है, एक वरदान है। जैसे कि तो इसलिए फ्रेंड्स, तो आप, आपको मैं एक बात शेयर करूँगी आपके साथ कि अगर ये पानी आपके प्लांट के लिए वरदान तो है फ्रेंड्स, लेकिन अगर ये पानी 24 घंटे, अगर आप 24 घंटे तो चलो सहन भी कर लेगा, और बहुत ज़्यादा अगर बारिश होती रही तो आप कैसे केयर करेंगे इन प्लांटों की, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, ये जो बारिश का पानी है वरदान भी है और ये नुकसानदायक भी बहुत ज़्यादा है। नुकसानदायक कैसे है वो भी बताऊंगी। तो फ्रेंड्स देखिए, अभी मैं बताऊंगी कि देखिए अभी बहुत अच्छे से ग्रोथ हो रही है और यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी कि आप देख रहे होंगे यहाँ पर मैंने जो दो तीन करेले के जो बीज डाल दिए थे तो वो हमारे करेले तैयार हो गए हैं। इनको मैं शिफ्ट करूँगी। तो देखिए, फ्री के आप ऐसे सब्जियों के प्लांट भी बना सकते हैं जो हम घर में सब्जी खाने के लिए लाते हैं उससे। तो अभी बहुत अच्छा टाइम है, बारिश आती है तो आप बीज भी लगा सकते हैं और आप जो कटिंग लगा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप कटिंग लगाएं। और अगर आपको कोई भी प्लांट रिपोर्ट करना है तो वो भी कर सकते हैं। बारिश में बहुत ज़्यादा फ़ायदा भी है और जो नुकसानदायक है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है इनका हम बारिश में कैसे बचाव करेंगे वो भी आपको बताएंगे, और बारिश के पानी से कैसे बचाना भी पड़ेगा फ्रेंड्स इनको प्लांट को, तो हम कैसे बचाएंगे। तो देखिए मेरे एक्जोरा प्लांट को आप देख सकते हैं, बहुत अच्छी हेल्थ है और इनके देखिए आप फ्लावरिंग बहुत अच्छे से होने लगी है। जब एक बार इनके फ्लावरिंग हो जाती है स्टार्ट तो फ्रेंड्स, ये जो फ्लावरिंग है सितंबर अक्टूबर तक बनी रहती है। बहुत अच्छा ये प्लांट है, अप्रैल से ये प्लांट खिल जाता है, लेकिन हमारा ये प्लांट थोड़ा लेट खिला है फ्रेंड्स, क्योंकि इसकी मैंने कर दी थी कटिंग। अब ये जो न्यू न्यू ब्रांच निकली हैं और थोड़ा हेल्दी भी हो गया है, इसलिए मैंने कटिंग की थी हेल्दी बनाने के लिए। तो अभी आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से इस पर फ्लावरिंग हो रही है, बहुत सुंदर इसके फ्लावर निकलते हैं। यहाँ से भी निकलेंगे फ्रेंड, थोड़ा लेट निकलेंगे। तो ये देखिए, ये एक्जूरा प्लांट भी आप अभी लाकर लगा सकते हैं। तो मैं बात करने वाली हूँ फ्रेंड से कि आप बारिश के दिनों में क्या-क्या काम कर सकते हैं और कैसे अपने प्लांट को बचा सकते हैं। आइए वीडियो में देखते हैं। आपको ओनली मैं पाँच टिप्स बताऊंगी फ्रेंड्स, आपको ओनली पाँच टिप्स जिससे आप अपने पौधों की बचाव कर सकते हैं। पहली टिप फ्रेंड्स ये है कि अभी आप नर्सरी में जा कर के अपने प्लांट को ला सकते हैं। जो भी आपके मनपसंद प्लांट हैं उनको आप लेकर आ सकते हैं और बहुत अच्छे से इनकी ग्रोथ भी हो जाएगी और बहुत अच्छे से ये प्लांट चलेंगे। तो जब भी आप नर्सरी से लेकर आएंगे और तुरंत आप रिपोर्ट भी कर सकते हैं प्लांट को। अभी बहुत अच्छा मौसम चल रहा है, बारिशों के दिनों में कुछ भी नहीं सोचना पड़ता है आपको, और आप नर्सरी से लाके तुरंत भी अपने प्लांट को रिपोर्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स पहली टिप ये है। दूसरी टिप ये है फ्रेंड्स, जो मिट्टी होती है हमारे प्लांट की, अगर ये मिट्टी इस तरह से हो जाती है, आप देख सकते हैं इसकी जो हरी हरी सी आपको ये जो परत दिख रही होगी पूरे इसमें प्लांट में, तो इसको हटाना बहुत ज़रूरी है। ये है फंगस का। ये ऐसे अगर आपकी मिट्टी है तो प्लांट आपका फंगस का शिकार फ्रेंड्स हो जाएगा। तो इस तरह से आप उंगली से ही कर सकते हैं या फिर लकड़ी से भी कर सकते हैं। तो इस तरह से इस मिट्टी को कर दीजिए। और आपको पानी चेक करना पड़ेगा। अगर आपके प्लांट में बारिशों का पानी अगर भर गया फ्रेंड्स तो प्लांट खराब हो जाएंगे। ये बहुत ज़्यादा नुकसानदायक है बारिश का। अगर बारिश का पानी आपके प्लांट में भर गया तो ये सबसे बड़ा नुकसान हो जाएगा और प्लांट आपका मर जाएगा। तो इस तरह की जो मिट्टी हो जाती है फ्रेंड्स, उसको हटाना बहुत ज़रूरी है। आप हाथ से भी हटा सकते हैं और आप किसी भी लकड़ी से भी ऊपर नीचे करके और कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं किसी भी प्लांट में आपको पानी नहीं दिख रहा होगा। बारिशों का पानी प्लांट में बिल्कुल भी नहीं भरना चाहिए। अगर भर गया तो प्लांट आपके खराब हो जाएंगे। दूसरी टिप है फ्रेंड्स।
तीसरी टिप फ्रेंड्स ये है कि अगर आपके कोई भी प्लांट में नीचे जो ट्रे लगाते हैं, प्लेट लगाते हैं तो उसको हटाना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए, यहाँ पर ये मैंने इसको प्लेट में रख दिया था कि इसको बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत थी प्लांट को, और तो मैंने इसके नीचे ट्रे में लगा दी थी और जो पानी रहता था उससे इसमें नमी बनी रहती थी। तो फ्रेंड्स मैंने इसलिए इसको ये प्लेट दी थी। ये प्लेट मेरे कबाड़ में पड़ी हुई थी, दो तीन प्लेट थी, वो मैंने लगा दी थी। वैसे मैं नहीं लगाती हूँ, लेकिन कुछ मेरे जो भाई बहन हैं वो लगाते हैं। तो आपको क्या करना है कि जो प्लेट है उसको हटा दीजिए। इस प्लेट में जो पानी भर जाएगा और उस पानी की जो नमी होती है वो हमारे प्लांट के अंदर जाएगी और हमारा प्लांट ख़राब भी हो जाएगा और उसकी जो जड़ होती है वो बिल्कुल ख़राब हो जाएँगी। कुछ लोग तो इसकी साफ़ सफाई की वजह से भी प्लेट लगाते हैं, तो प्लीज़ अभी हटा दीजिए क्योंकि बारिश का मौसम है फ्रेंड्स, तो अभी प्लीज़ हटा दीजिए, उसके बाद आप लगा सकते हैं। तो ये है थर्ड टिप, जिससे नमी बनी रहेगी तो आपका प्लांट ख़राब होगा। बारिश का पानी इसके अंदर भर जाएगा तो पानी इसके जड़ गल जाएगी, नीचे नमी बनी रहेगी तो प्लांट का जो जड़ है वो गल जाएगा, इसलिए प्लीज़ हटा दीजिए। तो बारिशों के टाइम पे फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा पौधे का ध्यान रखना पड़ता है। चौथी टिप फ्रेंड्स ये है कि जो भी आपके प्लांट सूख चुके हों उनको आप कट कर सकते हैं। अभी कट कर दीजिए, नहीं तो ये फंगस का जो है शिकार हो जाएँगे आपके प्लांट, इसलिए इनको इस तरह से कट करके निकाल दीजिए। जितने भी आपके सूखे पत्ते हैं, सूखी डंडियाँ हैं, इनको आप फ्रेंड्स निकाल दीजिए, नहीं तो आपके जो अच्छे प्लांट हैं वो भी ख़राब हो जाएँगे। तो ये आप चौथी टिप में कर सकते हैं। इस तरह से देखिए, और ये देखिए जो पत्ते हैं इनको भी आप कट करके निकाल सकते हैं और आप कटिंग भी लगा सकते हैं। कटिंग अभी ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स लगाइए, जिससे आपका गार्डन हरा भरा और स्वस्थ रहे और आपके प्लांट भी ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो हो जाएँगे। तो चौथी टिप ये है फ्रेंड्स, ये आप कर सकते हैं। गुड़हल के प्लांट पर कर सकते हैं, मोगरा के पर कर सकते हैं और जितने भी सूखे प्लांट हैं उनके ऊपर आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। जितने भी आपके प्लांट हैं सूख सूख चुके हैं और ख़राब डंडियाँ हो गई हैं, ख़राब पत्ते हो गए हैं, तो उनको आप इस तरह से कट करके निकाल सकते हैं।
पांचवी टिप फ्रेंड्स ये है, इस तरह से अगर आपका पौधा रूट बाउंड हो जाए तो इसको निकाल दीजिए और इस पौधे की रिपोर्टिंग कर दीजिए और इसका जो जड़ है उसको आप काट दीजिए और निकाल दीजिए। तो इस तरह से जब जड़ ऊपर आ जाती है, रूट बाउंड हो जाती है, आपका पौधा बिल्कुल भी हरा भरा नहीं होगा, हमेशा ख़राब रहेगा और फ्लावर वाला होगा तो फ्लावर नहीं देगा। और अगर इंडोर प्लांट है या फिर आउटडोर प्लांट है, किसी भी तरह का प्लांट है और इस तरह से रूट बाउंड हो जाती है, उसको हटा दीजिए और नया पौधा लगा दीजिए और उसको रिपोर्ट कर दीजिए दूसरे पॉट में। तो इस, ये पांचवी टिप है फ्रेंड्स, ये काम अभी आप बहुत ज़रूरी कर सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा ज़रूरी करना अभी बहुत अच्छा टाइम है, अभी आप कर सकते हैं इस टिप को। और रूट बाउंड हो जाए तुरंत पौधे को रिपोर्ट कर दीजिए, नहीं तो आपका पौधा बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं करेगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं अमरस लिली का जो प्लांट है, इस पर कितना प्यारा सा फ्लावर खिला हुआ है, बहुत ही सुंदर लग रहा है फ्रेंड्स, देखिए बहुत सुंदर। तो इसको आप, आपको अगर लगाना है तो अभी आप इसको लेकर आ, लगा सकते हैं। और ये बहुत प्यारा प्लांट है, एक से ये जो प्लांट है एक से हज़ार आप बना सकते हैं। अभी आपको मैं दिखाऊं कितने सारे इसके अंदर बल्ब हैं। ये बल्ब से, बल्ब का प्लांट है, इसके बल्ब आते हैं, उनसे ग्रो कर सकते हैं, नहीं तो अभी आप नर्सरी में जाकर ले, लेकर भी आ सकते हैं। बहुत ज़्यादा का नहीं होगा, पचास रुपए से स्टार्टिंग है फ्रेंड्स, आपको ये प्लांट मिल जाएगा। लेकिन मेरा तो फ्रेंड्स ये फ्री का है, मैंने कहीं से इसकी कटिंग, कटिंग नहीं सॉरी, एक बल्ब मुझे मिल गया था कहीं से और मैंने इस प्लांट को ग्रो कर लिया था। अब इस प्लांट से मैंने दो और प्लांट बना लिए, तीन प्लांट हमारे पास इसके हो चुके हैं और फ्लावर बहुत ही प्यारा है। तो इसमें कई सारे कलर आते हैं फ्रेंड्स, वाइट भी होता है, रेड भी होता है और येलो भी होता है। तो आप खूब लगा सकते हैं इस प्लांट को और खूब सारा आप इंजॉय करिए अपने गार्डन में फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत मज़ा आ रहा है, फ्लावरिंग भी देखने को मिलती है और पौधे इतने खुश नज़र आ रहे हैं तो मेरा दिल भी बहुत खुश हो जाता है फ्रेंड्स। तो ये जो पांच टिप मैंने आपको बताई है वो ज़रूर फॉलो करें फ्रेंड्स, तो आपके पौधे हरे भरे और स्वस्थ रहेंगे।